नमस्कार दोस्तों, फाइनली आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं mahindra thar 5 door के Base Model और टॉप मॉडल के बारे में। जी हाँ, यहाँ पे कुछ कुछ लीक्स हैं जो हमारे सामने आए हैं गाड़ी के बेस और टॉप मॉडल को लेके, उन्हीं के बारे में हम कंक्लूजन में पूरी बात करने वाले हैं। भाई गाड़ी कैसी आपको मिलने वाली है, क्या interior होने वाला है, क्या price पॉइंट पे आपको देखने के लिए मिलेगी गाड़ी, कितने इंजन ऑप्शन के साथ ये देखने के लिए मिलने वाली है। और अभी पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था इस गाड़ी का interior भी लीक हो चुका था, बहुत सारी चीज़ें हैं जो गाड़ी की ऑलरेडी लीक हो चुकी हैं। तो बस price पॉइंट और जो Base Model टॉप मॉडल में क्या क्या कुछ देखने को मिलेगा वही सारा कुछ रह गया है गाड़ी के अंदर बस आने को। तो बात करते हैं हम आज इस गाड़ी के Base Model और टॉप मॉडल के बारे में। जी हाँ, सबसे पहले बात करेंगे हम Base Model के बारे में, क्या कुछ आपको देखने को मिलेगा गाड़ी के अंदर। तो सबसे पहले देखो जो लीक्स आई हैं गाड़ी की Base Model की, उसके अंदर आपको तो अलॉय व्हील की जगह आपको स्टील रिम है वो देखने के लिए मिलेंगे, जो कि Base Model आपको देखने के लिए मिल रहे हैं गाड़ियों के। एक तो आप टायर से पता कर सकते हो कि ये Base Model है गाड़ी का या टॉप मॉडल के अंदर ये गाड़ी आने वाली है। तो ये आपको Base Model जो दिखेगा वो स्टील रिम के साथ में आपको देखने के लिए मिलेगी। साथ ही साथ गाड़ी के भाई फ्रंट में भी जो डिज़ाइन है वो गाड़ी का चेंज किया गया है। मैं अभी सारा कुछ बताऊंगा आपको स्टार्टिंग से क्या क्या चीज़ें हैं आपको देखने के लिए मिलने वाली। सबसे पहले देखो, हम स्टार्टिंग में अगर फ्रंट की बात करें तो फ्रंट के अंदर आपको कुछ इस तरह की जो ग्रिल है वो देखने के लिए मिलेगी, यानी आपको सीधी भी लाइन मिलेंगी और टेढ़ी भी इस तरह से लाइन है जो क्रॉस में पूरा इस तरह से आपको देखने के लिए मिलने वाला है। बॉक्स बॉक्स शेप में आपकी जो ग्रिल है फ्रंट बम्पर की वो आपको देखने के लिए मिलेगी। वही आपको हेडलैम्प और फॉग लैम्प का सेटअप है वो देखने के लिए मिलेगा। गाड़ी के अंदर कोई भी आपको एलईडी के अंदर देखने के लिए नहीं मिलेगा, नॉर्मली ही आपको देखने के लिए मिलने वाला है। फ्रंट से जो चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेंगे और कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं रहेगा देखने के लिए, बस ग्रिल और आपको लाइटें वगैरह चेंज कर दी जाएंगी। तो ये कुछ आपका जो रहने वाला है फ्रंट की तरफ। दूसरा यहाँ पे साइड में अगर देखें तो साइड में हमें गाड़ी के जो टायर्स हैं, टायर के अंदर हमें अलॉय व्हील की जगह यहाँ पे स्टील रिम है वो देखने के लिए मिलेंगे। दूसरा यहाँ पे हमें टायर साइज़ के अंदर भी आपको जो चेंज है वो देखने के लिए मिलने वाला है। टायर साइज़ यानी अभी इस गाड़ी के अंदर जैसे लग रहा है कंफर्म नहीं है अभी, 18 से 19 का हो सकता है, तो वही एक इंच यहाँ पे छोटा आपको टायर साइज़ है वो देखने के लिए मिलेगा गाड़ी के अंदर। तो इस तरह का जो टायर साइज़ है वो कम हो जाएगा, तो उस तरह से बेस और टॉप मॉडल में थोड़ी चीज़ें हैं जो चेंज कर दी जाएंगी। अब यहाँ पे जो ये साइड प्रोफाइल हो जाती है गाड़ी की। दूसरा यहाँ पे आप पीछे की तरफ आओगे तो आपको वही आपको स्टील रिम है वो देखने के लिए मिल जाएगा। दूसरा यहाँ पे गाड़ी के अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा का सेटअप नहीं मिलेगा, टॉप मॉडल के अंदर आपको कैमरा का सेटअप है वो देखने के लिए मिल जाएगा। पीछे की तरफ पूरा आपको डिज़ाइन है, पीछे की तरफ इस तरह डिज़ाइन रहने वाला है, ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं रहेंगे। देखो Base Model के अंदर अगर टेल लाइट्स की बात करें तो आपको नॉर्मल वही देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन टॉप एंड मॉडल में आपको शी शेप के अंदर यहाँ पे टेल लाइट्स है वो देखने के लिए मिलेंगे। साथ ही साथ आपको रिफ्लेक्टर, पार्किंग लाइट वगैरह ये सारा कुछ देखने के लिए मिल जाएगा। पीछे की तरफ बाकी इतना ही रहेगा, बाकी कुछ चेंजेस नहीं रहेंगे। बाकी जो चेंजेस है, मेजर चेंजेस है, वो गाड़ी के interior के अंदर आपको चेंजेस देखने के लिए मिलने वाले हैं।
बात करें अगर Base Model के भाई interior के बारे में तो आपको क्या कुछ है जो देखने के लिए मिलेगा। Base Model के अंदर आपको वही पुराना इंफोटेनमेंट देखने के लिए मिलेगा, साथ ही साथ पुराना आपको महिंद्रा वाला स्टेयरिंग व्हील है वो मिल सकता है। ये कंफर्म नहीं है स्टेयरिंग व्हील पुराना वाला मिलेगा या या X U V seven hundred वाला है वो ही देखने के लिए मिलेगा। मतलब इंफोटेनमेंट आपको कम देखने के लिए मिलेगा, वही पुराना वाला मिलेगा। और आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर नहीं देखने के लिए मिलेगा, वही पुराने वाला आपको देखने के लिए मिलने वाला है। एसी वेंट्स वगैरह ये सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मैनुअल के अंदर मिलने वाली है। अगर आप टॉप मॉडल पे जाओगे तो आपको बड़ा इंफोटेनमेंट, डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर और X U V seven double O का आपको स्टीयरिंग व्हील है वो देखने के लिए मिलेगा और आपको एसी के कंट्रोल्स है वो सारे ऑटोमेटिक के अंदर वो देखने के लिए मिल जाएंगे। Base Model के अंदर हम बात करें तो आपको कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह ये ऑफर नहीं किया जाएगा, सिंपल आपको ऐसे ही पूरा ओपन एरिया दे दिया जाएगा। लेकिन टॉप मॉडल में आपको यहाँ पे आर्मरेस्ट वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगी। अगर हम रियर की तरफ बात करें तो रियर की तरफ आपको गाड़ी के अंदर जो चेंजेस देखने के लिए मिलेंगे वो चेंजेस होंगे गाड़ी के अंदर। एसी वेंट्स है वो पीछे देखने के लिए मिलेंगे टॉप मॉडल में, लेकिन जो Base Model या नीचे मॉडल होगा उसके अंदर आपको एसी वेंट्स वो देखने के लिए नहीं मिलेंगे। तो इस तरह के जो चेंजें हैं, जो चेंजेस आपको देखने के लिए मिलेंगे वो मिलेंगे आपको mahindra thar 5 door के अंदर। तो इतने सारे चेंजेस हैं जो आपको गाड़ी के अंदर देखने के लिए मिलेंगे, जिससे आप टॉप मॉडल Base Model में ये चीज़ें फ़र्क कर सकते हो। जी हाँ, एक चीज़ और है यहाँ पे, गाड़ी के अंदर आपको टू व्हील ड्राइव के साथ में भी मिलने वाली है, यानी रियर व्हील ड्राइव के साथ में भी गाड़ी आएगी। ये चीज़ें कंफर्म है। गाड़ी के अंदर सनरूफ है वो मिलेगा आपको टॉप मॉडल में, Base Model में नहीं मिलेगा। अब जो गाड़ी के अंदर रियर व्हील ड्राइव है वो देखने के लिए मिलेगा, यानी गाड़ी के अंदर price पॉइंट भी कम होगा, सस्ते के अंदर भी हमें गाड़ी है जो देखने के लिए मिल जाएगी। जी हाँ, तो आपको गाड़ी रियर व्हील ड्राइव के अंदर देखने के लिए मिलेगी। उसके अंदर क्या कुछ आपको देखने के लिए मिलेगा, देखो अभी इनका जो 2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन है वो आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ आपको 2.2 लीटर का यहाँ पे डीजल इंजन वो भी देखने के लिए मिलेगा। और गाड़ी के अंदर आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों ही आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। अगर price पॉइंट की बात करें तो भाई अगर इस गाड़ी को 5 door के अंदर ये गाड़ी इंडियन मार्केट में लॉन्च होगी, अगर ये रियर व्हील ड्राइव के अंदर लॉन्च हुई तो 12-13 लाख इसका स्टार्टिंग price हो सकता है। अगर हम बात करें अगर ये फोर बाई फोर के अंदर आएगी तो 14-15 लाख इसका एक्स शोरूम price स्टार्टिंग हो सकता है। ये चीज़ें अभी क्योंकि आपको पता है 3 door आपको थार जो मिल रही है वो लगभग 10 या दस, 10 लाख से ऊपर है, वो आपको एक्स शोरूम price देखने के लिए मिल रहा है रियर व्हील ड्राइव के अंदर। लेकिन अगर, अगर ये गाड़ी 5 door के अंदर आ रही है तो वही 12-13 लाख मान सकते हो इसका एक्स शोरूम price जो होगा Base Model का। तो ये चीज़ें जो चेंजेस रहेंगी इस गाड़ी के अंदर। बाकी इस गाड़ी के आपको लीक्स कैसे लगे, इंटरेस्टिंग लगी है वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आप इस यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इस तरह की और वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो। बाकी मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। ओके, टाटा बाय बाय, जय हिंद।